नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों U I D A I के द्वारा एक नया पोर्टल को लॉन्च किया गया है, जिसके मदद से आप बहुत बड़ी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप आधार कार्ड में नाम, address, date of birth, gender, photo, email I D, mobile number, biometric, ये सारा चीज को अगर आप अपडेट करना चाहते हैं तो अब आप सही जगह पर जाकर अपडेट करा सकते हैं। बहुत लोग को पता नहीं रहता है, वो गलत जगह पे चले जाते हैं और फंस जाते हैं और आधार कार्ड में अपडेट नहीं हो पाता है। तो क्या इसका प्रोसेस है, किस प्रकार से सर्विस काम करेगा, सब कुछ इस वीडियो में कंप्लीट बतलाने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है N R S C Aadhaar. उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो इस पोर्टल से किस प्रकार से सर्विस का काम करना है, क्या इसका प्रोसेस है, उसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार की इंटरफेस ओपन हो जाता है। और दोस्तों आपको पता होगा कि आधार कार्ड का All Service का काम आधार सेंटर पे किया जा रहा है, एड्रेस को छोड़कर। एड्रेस का काम जो है कि आप खुद से घर बैठे मात्र दो मिनट में अपडेट कर सकते हैं। और अगर आपको आधार कार्ड में नाम, address, date of birth, gender, photo, email I D, mobile number, biometric, ये सारा चीज़ को अगर आपको अपडेट करना है तो उसके लिए आपको आधार सेंटर पे जाना होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि हमारे नज़दीक में आधार सेंटर कहाँ पे है, किस जगह पे है, कौन सा सेंटर पे क्या अपडेट किया जाता है। और अगर आपको ये सब पता नहीं रहता है कि कौन सा आधार सेंटर पे क्या अपडेट किया जा रहा है, और अगर आप ऐसे चले जाते हैं तो आप जो है कि वहां पे जाकर हैरान हो सकते हैं और आपका काम नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन दिया गया है सर्च बाय आधार सेवा केंद्र, दूसरा ऑप्शन दिया गया है सर्च बाय पिन कोड, तीसरा ऑप्शन दिया गया है स्टेट वाइज आधार सेवा केंद्र। तो दोस्तों इसमें से जो है कि सबसे आसान तरीका है सेकेंड वाला, सर्च बाय पिन कोड। इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अपना यहाँ पे अपना एरिया का पिन कोड नंबर को टाइप करना है, सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके एरिया में जितना भी आधार सेंटर होगा इस प्रकार से यहाँ पे लिस्ट देखने के लिए मिल जाता है।
उसका पूरा एड्रेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, मैप देखने के लिए मिल जाता है कि किस रास्ता से आपको जाना है। और यहाँ पे देखिए मैप भी देखने के लिए मिल जाता है, मैप के द्वारा भी आप जो है कि आधार सेंटर पे जा सकते हैं। तो दोस्तों अगर इसका पूरा एड्रेस निकालना चाहते हैं तो क्या करना होगा, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए मैप ओपन हो जाता है। यहाँ से आप जो है जूम करके यहाँ से मैप निकाल सकते हैं, या फिर दोस्तों इसका डिटेल्स पूरा निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे दिख जाता है आधार सेवा केंद्र डिटेल्स, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आधार सेंटर का पूरा डिटेल्स यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा कि इस सेंटर पे क्या अपडेट किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो सेंटर को हम ओपन किए हैं, इस सेंटर पे जो है कि ओनली चाइल्ड इनरोलमेंट यानी बच्चा का आधार कार्ड बनाया जाता है और मोबाइल नंबर को अपडेट किया जाता है। और अगर आपको आधार कार्ड में नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सारा चीज़ को अगर आपको अपडेट करना हो और अगर इस सेंटर पे चले जाते हैं तो वहाँ पे आपका काम नहीं होगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इस सेंटर पे ओनली इनरोलमेंट किया जाता है छोटा बच्चा का और मोबाइल नंबर को अपडेट किया जाता है। तो यहाँ पे आपको इस चीज़ को यहाँ पे ध्यान रखना है और इस प्रकार से आपको सर्च करके देख लेना है। तो बहुत लोग को पता नहीं रहता है कि हमारे नज़दीक में आधार सेंटर कहाँ पे है, जाना है किस जगह पे और चले जाते हैं किसी दूसरे जगह पे। तो इसलिए अगर आप आधार कार्ड में किसी भी प्रकार का अपडेट करना चाहते हैं तो इस प्रकार से आपको सर्च करके आपको देख लेना है कि कौन सा सेंटर पे क्या अपडेट किया जाता है। और यहाँ पे जो मैप दिया गया है, मैप के अनुसार आप जो है कि सेंटर पे जा सकते हैं।